Hey guys, welcome back to my YouTube channel Monika style में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की hairstyle जो है तो न्यू ट्रिक है फ्रेंच बन hairstyle की विद ब्रेड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने बालों को कोम करके इस तरह से एक साइड के बाल को अलग कर लिया है और बाकी जिस साइड ज़्यादा हेयर है उन पूरे बालों को लेके सिंपली एक यहाँ पे मैंने ब्रेड बना दी है। तो ब्रेड एकदम लास्ट तक बना लेंगे और फिर लास्ट में रबर बैंड लगा के बालों को टाइट कर देंगे। तो बहुत ही easy hairstyle है ये बनाने में, बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी, कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं है इसमें, बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और लास्ट तक देखिएगा वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो इस तरह से मैंने ब्रेड बना ली है। उसके बाद ऊपर की साइड इस तरह से करके मैंने बालों को फोल्ड कर लिया है, बालों को नहीं अपनी चोटी को, ब्रेड को फोल्ड कर दिया है। और सबसे पहले मैंने ऊपर की साइड से दो यू पिन्स लगा दी हैं जिससे कि हमारी जो चोटी है तो वो ऊपर की साइड टाइट हो जाए। और उसके बाद जो मैंने चोटी को फोल्ड किया है तो उसके बीच वाले पार्ट में अंदर की साइड से मैंने दोनों साइड से यहाँ पे बॉबी पिन लगा दी है, जिससे कि ये अच्छी तरह से यहाँ पे टाइट हो जाए, क्योंकि बिना बॉबी पिन के ये टाइट नहीं होगी, यू पिन से ये निकल जाएगी। तो इस तरह से मैंने इसको टाइट कर लिया है। उसके बाद मैंने जो आगे हेयर छोड़े थे उसको मैंने अच्छे से यहाँ पे कोम कर लिया है। कोम करने के बाद इस तरह से आप देख सकते हो, कोम करने के बाद मैंने इसको टू पार्ट में डिवाइड कर दिया है। और डिवाइड किस तरह से करना है इसको आप वीडियो में देख सकते हो। तो इस तरह से मैंने कर दिया है और आगे वाले बालों को अभी मैंने एज it छोड़ दिया है। पीछे वाले बालों को इस तरह से करके ले लेंगे, कोम करके अच्छे से मैनेज कर लेंगे बालों को और इस तरह से ब्रेड के ऊपर से लेके आएंगे। इसको ब्रेड के एकदम नीचे वाले पार्ट को कवर करते हुए लेकर के आना है दूसरी साइड, कुछ इस तरह से। और फिर जितनी दूरी पे ये एकदम ब्रेड के पास पहुंच रहा है उतने ही दूरी पे इसमें एक पतला वाला रबर बैंड मैंने यहाँ पे लगा दिया है, कुछ इस तरह से करके लगाया है। और उसके बाद बालों को ऊपर की साइड मैंने घुमा दिया है और साइड से मैंने यहाँ पे जो रबर बैंड वाला हिस्सा था बिल्कुल उसी के पास से मैंने यू पिन्स लगा दिए हैं, जिससे ये अच्छी तरह से टाइट हो जाए। और उसके बाद जो ऊपर एक्स्ट्रा में हेयर है, मेरे हेयर लॉन्ग है थोड़े से इसलिए इतना ज़्यादा हेयर है, बट अगर थोड़ा शॉर्ट हेयर होगा तो ये बन और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो इस हेयर को मैंने यहाँ पे सिंपली लपेट दिया है और लपेट के ऊपर की साइड ही मैंने इसको रख दिया है इस तरह से करके कुछ, और यू पिन्स लगा के इसको इसी जगह पे फिक्स कर दिया है, टाइट कर दिया है। और इस तरह से देखिए हो गया है ये। और उसके बाद मैंने जो आगे के साइड अभी हेयर एक लेयर छोड़ रखी है बालों की, उसको भी मैंने अच्छे से कोम कर लेना है। कोम करके इस तरह से मैं इसको पीछे लेकर के आई हूँ।
कुछ इस तरह से। और यहाँ पे आप पतले दांत वाला कॉम्ब यूज़ करेंगे तो ज़्यादा इसका अच्छा लुक आएगा। इस तरह से लेकर के आए हैं और ऊपर की साइड से इसको निकालते हुए विदाउट ट्विस्टिंग इस तरह से अपने फ्रेंच के अराउंड इस तरह से लपेट देना है। और जो एंड वाला हेयर जहाँ पे भी आपका आ रहा हो उस जगह पर इसको अंदर की साइड करके यू पिन लगा देना है। बट मैंने एक बॉबी पिन ऊपर की साइड से लगाई है जिससे कि ये इसका जो राउंड शेप है ये वो घूमेगा नहीं और अपनी जगह पे टाइट हो जाएगा। क्योंकि अगर बॉबी पिन नहीं लगाते हो सकता है ये हेयर जो मैंने राउंड किया है ये खुल जाए और ऊपर से नीचे की साइड लटक जाएगा, इसलिए मैंने इस तरह से करा है। तो इस तरह से मेरा जो hairstyle है बन के हो गया रेडी। एकदम न्यू ट्रिक है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। तो आई होप गाइस कि वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.